नमस्ते, मैं आज शुरू कर रहा हूं बिहार में आने वाले प्रख्यात विदेशी यात्री important foreign traveller who visited India India as well as Bihar. मैं आपको बतला रहा हूं, सबसे पहला इसमें नाम है megasthenes का। megasthenes जो थे वह आपको इनका जो जन्म और मृत्यु का जो पीरियड है 304 ईसा पूर्व से 299 ईसा पूर्व में यह थे। और यह megasthenes जो थे 315 ईस्वी पूर्व में मेसोडोनियाई विजेता जो सिकंदर थे उनके जो पश्चिम एशियाई प्रदेश के जो क्षत्रप थे सेल्यूकस प्रथम नाइकेटर जो थे आपको वह जो है सो दूत के रूप में मौर्य सम्राट जो चंद्रगुप्त थे उनके पास से भेजे थे। एक्चुअली जो वास्तव में जो स्थिति थी, सेल्यूकस नाइकेटर चाहते थे कि इस क्षेत्रों में अपना क्षेत्र आधिपत्य करें और इस क्षेत्रों को विजित करें, लेकिन चंद्रगुप्त मौर्य चाणक्य के सहयोग से, जो उनके गुरुदेव थे, के सहयोग से इस क्षेत्रों में बहुत अच्छा साम्राज्य और सेना खड़ी कर चुके थे, जिसके कारण सेल्यूकस नाइकेटर जीतने में उनको असंभव लग रहा था। बाद में संधि के प्रस्ताव को लेकर के मुख्य रूप से यह megasthenes आए थे और इस संधि के प्रावधान के तहत उनकी जो बेटी हेलेना थी उनसे शादी भी हुई थी। मैं आपको बतला दे रहा हूं कि इस में वह पाटलिपुत्र आए और पटना का जो पुराना नाम था पाटलिपुत्र था, और उन्होंने एक पुस्तक लिखे, इंडिका नामक पुस्तक लिखे, लेकिन दुर्भाग्य से वह पुस्तक आपको ख़त्म हो गई, विलुप्त हो गई। लेकिन कुछ जो बाद वाले काल में, परवर्ती काल में जो लेखक आए वह उनके बारे में लिखे और उनकी चीज़ों को चर्चा किया। उस चर्चा के दरमियान आपको बतला रहे हैं परवर्ती लेखक कौन-कौन थे। Arrian, Strabo, Diodorus, Plutarch, Justin, Sucellus जैसे लेखकों ने अपनी पुस्तकों में उनकी बातों को, उनकी चीज़ों को, उनके संदर्भों को संदर्भित किया। और उसके बाद जो है आधुनिक यूनानी विद्वान ई ए स्वानबेक ने megasthenes के कार्यों को कई अंश एकत्र किए और उनके संग्रह के आधार पर जॉन वाटसन मैक्रिंडल ने अठारह सौ सतासी ईस्वी में इंडिका का एक पूर्ण पुनर्निर्मित संस्करण प्रकाशित किया, जिसमें megasthenes की बहुत सारी बातों को उन्होंने चर्चा किया, जिससे हमारे मौर्यकालीन जो शासन व्यवस्था है, राजनैतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक पहलुओं पर विशद ज्ञान हम लोगों को प्राप्त होता है। तो यह megasthenes जो थे वह बहुत ही अच्छे तरह से सविस्तार रूप से उस समय के काल की सारी चीज़ों को बहुत अच्छे तरह से सूक्ष्म रूप से चर्चा किए थे। मैं आपको पाटलिपुत्र का जो वर्णन किए हैं वो पाटलिपुत्र को पॉली पालीब्रोथा वो संबोधन करते थे और वह जो है उन पाटलिपुत्रा के बारे में बतलाया कि गंगा और सोन के संगम पर यह बसा हुआ शहर था और इनकी लंबाई 9 मील और जो थी और चौड़ाई जो थी पौने दो मील थी। नगर के चारों ओर दीवार थे जिसमें चौंसठ द्वार और 570 दुर्ग बने हुए थे। अधिकतर मकान लकड़ी के थे। आपको नगर प्रशासन की देखरेख में 30 सदस्यों का एक बोर्ड द्वारा नियंत्रण किया जाता था और बोर्ड यह बोर्ड 6 सदस्यों में विभाजित था और इस सदस्यों को एक नाम है जो परीक्षाओं में पूछा जाता है, अष्टोनोमई, उसको ध्यान में आप रखेंगे। अष्टोनोमई आपको बहुत पूछे जाते हैं, पाली ब्रोथा बहुत पूछे जाते हैं और सबसे बड़ी बात है कि जितने भी ट्रैवलर यात्री आए, इतिहासकार आए, जिस काल में आए उस काल के राजा को ध्यान में रखिएगा और कहाँ से आए थे और किनके द्वारा भेजे गए थे, इसको आप ध्यान में रखिएगा तो आपके सभी प्रश्न हल हो जाएंगे। तो यह megasthenes कहाँ से आए थे? तो megasthenes जो और किनके द्वारा भेजे गए थे, तो यह क्षत्रप सेल्यूकस प्रथम नाइकेटर के द्वारा भेजे गए थे। और किसके का, काल में आए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के काल में आए थे। और इन्होंने कौन पुस्तक लिखी थी? तो इंडिका और पाटलिपुत्रा का नाम पाली ब्रोथा कहा था। और अष्ट अष्टनोमयी जो थे उनके आपके सदस्य थे, जो सदस्य नियंत्रण करते थे पाटलिपुत्र के सारी चीज़ों को। तो यह चार पांच बातें आप इनसे संबंधित ध्यान में रखेंगे तो आपको कोई प्रश्न छूटेगा नहीं। मैं अब आगे बढ़ रहा हूँ। डेमोक्लियस जिसको Dimecus कहते हैं, यह Dimecus जो थे सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम के द्वारा बिंदु बिंदुसार के दरबार में भेजे थे। बिंदुसार जो हैं वह आपको आप को यह बात पता होगा, नहीं पता होगा तो मैं आपको बता रहा हूं कि बिंदुसार तीन चीज़ों को मांग किए थे। वह तीन चीज़ों में था, सीरिया के नरेश से वह मांग किए थे, उसमें एक अंजीर था, मीठी शराब थी और यूनानी दार्शनिक था। तो वहाँ के जो नरेश थे उनको दो चीज़ तो उपलब्ध करा दिए, भेज दिए थे डेमोक्लियस Dimecus के द्वारा, अंजीर और मीठी शराब उनको भेजे थे, लेकिन यूनानी दार्शनिक को उन्होंने नहीं भेजा था। क्यों नहीं भेजा था? क्योंकि आपको बता दें कि वहाँ के जो परंपरा में एक बात थी कि विद्वानों को बेचा नहीं जाता है, विद्वानों को भेजा नहीं जाता था, इसलिए वह जो है विद्वान को बेचने और विद्या को कहीं बेचा जाता, हम लोगों की भी संस्कृति में विद्या को नहीं बेचा जाता है, इसीलिए वहाँ दार्शनिक को बेचा और भेजा नहीं जाता था, इसके लिए उनको रोक दिया गया था। लेकिन दो चीज़ें उनको उपलब्ध हो गई थी। यह बात आपको परवर्ती जो लेखक स्ट्रैबो थे वह जो है सो यह बात की चर्चा करते हैं, क्योंकि इनके द्वारा जो लिखी गई आलेख है वो भी उपलब्ध नहीं है, क्योंकि वो भी अनुपलब्ध हो गया, ख़त्म हो गया। इसके चलते परवर्ती लेखक स्ट्रैबो ने इस बात की चर्चा की है। उसके बाद डायोनिसियस था, तो डायोनिसियस जो थे मिस्र के राजा टॉलमी फिलाडेल्फस फिलाडेल्फस का राजदूत, और किनके दरबार में आया था? बिंदुसार के दरबार में। तो मैं दो बातें आपको याद करवा दे रहा हूं। एक, डेमोक्लियस Dimecus सीरिया के शासक एंटियोकस प्रथम के द्वारा भेजे गए थे, और दूसरी बात है किनके दरबार में, तो आपको चंद्रगुप्त मौर्य जो थे उनके बेटे बिंदुसार थे, वह बिंदुसार के दरबार में यह दोनों आए थे, डेमोक्लियस और डायोनीसियस, दोनों डी से है, ध्यान रखेंगे। और उसके बाद डायोनिसियस जो थे वह राजा टॉलमी फिलाडेस फिलाडेल्फस जो मिस्र के थे उनके द्वारा भेजे गए थे। तो जिस राजा के द्वारा भेजे जाते हैं उनको ध्यान रखिएगा, किस देश से आ रहे हैं उसको ध्यान रखिएगा, और किनके राज का, का काल में आ रहे हैं उनको आप ध्यान रखेंगे तो आपके सारे प्रश्न बन जाएंगे। आइए मैं आप उसके बाद आता हूँ Fa-Hein, जिसको फासियान भी कहा जाता है। आ, मैं आपको बतला रहा हूँ Fa-Hein जो था उनका जन्म वू यांग में हुआ था और उनका जन्म जो है तीन सौ सैंतीस ईस्वी में हुआ था, मृत्यु चार सौ बाईस अनुमानित है।
इसमें अनुमान किया गया है, लगभग यही था 422। मैं आपको बतला रहा हूँ Fa-Hein कहाँ से आए थे, तो यह चीन से आए थे, चीनी बौद्ध भिक्षु थे। यह यात्री भी थे, लेखक भी थे, अनुवादक भी थे। और जिस समय यह आए थे उस समय एक्चुअली यह राजवंश के द्वारा, राजा के द्वारा नहीं भेजे गए थे, लेकिन यह आपसे पूछा जा सकता है किस उस समय चीन से जो आए वह किस राजवंश का वहाँ शासन था, तो आप ध्यान रखेंगे जीन राजवंश की का शासन था। और यह भारत में जो आए, विशेष करके बिहार में जो आए, तो उस समय किनका शासन था, तो गुप्त काल का शासन था और चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के साथ। चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य काल के है, चंद्रगुप्त द्वितीय जिनको विक्रमादित्य की उपाधि दी गई थी, तो वह जो है चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के राजकाज में आए थे, शासनकाल में आए थे। और यह जो है पाटलिपुत्रा में तीन साल रहे और इन्होंने संस्कृत और बौद्ध ग्रंथों का काफ़ी अध्ययन किया। आप इससे पता चलता है कि उस समय भारत की गरिमा को बढ़ाने में बिहार और बिहार में खास करके उसकी राजधानी पाटलिपुत्र का का कितना गौरवशाली इतिहास रहा है, आप इससे समझ सकते हैं। और यहाँ यह जो नगरी थी पाटलिपुत्र जो था विद्वानों की नगरी थी। आ, हम लोगों के प्राचीन काल में जितने भी ऋषि महर्षि हुए जंगल में विशा रह करके बहुत अच्छे अच्छे ग्रंथ, वेद जैसे ग्रंथ की रचयिता ये लोग रहे हैं। तो उसी तरह से पाटली मीन्स होता है आपको पौधा, तो यह जो शहर था सो पौधे का पुत्र वाला शहर था, मीन्स पौधे से आच्छादित था, जंगल के रूप में था, दो नदियों का संगम स्थल था, बहुत ही रमणीक वातावरण था और यहाँ पर सारे विद्वान रहते थे और उन विद्वानों से आपको तीन वर्ष तक अध्ययन किए। आप यही समझ सकते हैं पैंसठ वर्ष की आयु में तीन सौ निन्यानवे में वह चीन लौट गए। आप समझ सकते हैं इस उम्र में वह लौटे हैं। और यह खास करके राजगीर के गृद्ध कुट पर्वत पर जब वह गए और वहाँ की स्थिति को देखा तो वह फूट फूट कर रोने लगे। इतनी उनकी संवेदना जागृत हो गई कि क्या यह पल है, क्या यह रोमांचित और गौरवान्वित करने वाला यह क्षण और यह महिमा मंडित क्षेत्र है और आ, और इसको देख करके वह अभिभूत हो गए और उस अभिभूत से उनके आंखों में आपको समझे कि आनंदाश्रु बहने लगे। आनंद का अश्रु मीन्स आपको आंखों से अश्रु बहने लगे। तो यह उनकी स्थिति थी। मैं आपको बतला रहा हूं कि उन्होंने यात्रा वृत्तांत का संकलन किया, बौद्ध देशों का वृत्तांत जिसको फ कुओ कहते हैं, फ फ कुओ, फ कुओ, इसको ध्यान में रखिएगा, फ कुओ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। और इस संकलन में सामाजिक धार्मिक जीवन का पता चलता है। इनका मुख्य उद्देश्य था बौद्ध ग्रंथों की खोज और बौद्ध धर्म, बौद्ध जन्म स्थल और जिसको धर्म स्थल के रूप में वो मानते थे, वह धर्म यात्रा करना चाहते थे। पाटलिपुत्रा शहर में महायान और हीनयान संप्रदाय के दो भव्य बौद्ध विहार उन्होंने देखा, जिनमें छः सिक्स हंड्रेड टू सेवन हंड्रेड, छः सौ से सात सौ भिक्षु रहते थे। आप यह समझ सकते हैं कि कितना बड़ा वह स्थान था जहां पर 600 से 700 भिक्षुक रह करके अध्ययन का कार्य करते थे और कितने बड़े विद्वान थे जो विश्व के उस समय जो विश्व था उस विश्व के प्रमाणिक और विद्वज्जन यहाँ रहते थे और पठन पाठन का कार्य करते थे। मैं उसके बाद Xuanzang की बात कह रहा हूँ। Xuanzang जब Xuanzang कहाँ से आए थे तो वो भी चीन से आए हुए थे, चीन देश से आए थे। और आपको बता देते हैं उस समय किनका काल था, तो हर्षवर्धन का काल था। हर्षवर्धन के काल में वह आए थे। उनको वर्तमान शाक्य मुनि, नीति का पंडित और यात्रियों का राजकुमार, द प्रिंस ऑफ पिलग्रिम्स के रूप में वह जाने जाते हैं। भारत में वह पंद्रह साल रहे और उसमें मुख्य रूप से आठ साल हर्ष के दरबार में वह रहे। आपको यह और पाँच साल नालंदा विश्वविद्यालय में रह कर के उस समय के कुलपति और आचार्य जो थे शीलभद्र के चरणों में बैठ करके उन्होंने आपको शिक्षा ग्रहण किया था। बताइए कितने बड़े वह शीलभद्र थे जिनके चरणों में बैठ करके Xuanzang जो हैं सो आपको अध्ययन किए थे। वही Xuanzang के बारे में जब हर्षवर्धन को मालूम हुआ कि प्राग ज्योतिषपुर के राजा के यहाँ वह रह रहे हैं, तो उन्होंने संवाद अपने दूत के द्वारा संवाद भिजवाया कि आ, आ, आप हमको कृपया करके वह विद्वान को हमारे राज दरबार में प्रस्तुत कीजिए। तो उस समय के जो राजा थे भास्कर वर्मन, तो वह कहे कि मैं सर कटा सकता हूँ लेकिन मैं इस विद्वान को नहीं दे सकता हूँ। उस दूत को कह दिए। तो दूत आकर के हर्षवर्धन को कहा कि ठीक है, तुम फिर जाओ और कहना कि एक थाल में सर वो अपना काट करके रख दे और हमको दे दे, मुझे विद्वान नहीं चाहिए। इस पर प्राग ज्योतिषपुर के राजा समझ गया कि अब हमको हर्षवर्धन चढ़ाई करेंगे इस विद्वान के खातिर। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, हंसते हुए कि भाई आप ले जा सकते हैं इस विद्वान के। तो वह विद्वान आप समझिए जिन्होंने हमारे बिहार में रह करके नालंदा विश्वविद्यालय में शीलभद्र जैसे विद्वान के चरणों में बैठ करके वह अध्ययन किया हो, और वह इतना ज्ञानी हो गया कि दो राजाएं राजाओं में युद्ध हो गया, उनके लिए युद्ध होने की स्थिति आ गई। और वह अपना जब वहाँ पहुँचते हैं राज दरबार में, हर्षवर्धन के राज दरबार में, तो प्राग ज्योतिषपुर के राजा खुद लेकर के पहुँचते हैं। और यह जान कर के बहुत ही आपको गौरव फील गौरव का अनुभव होगा कि हर्षवर्धन अपने जो राज सिंहासन से उठ करके उस समय जहां वह पहले जो लोग बैठते थे राज दरबार में, नीचे दरी चादर और सब बिछा हुआ रहता था, वहां पर वह बैठे हुए थे। तो Xuanzang आए तो बैठे हुए थे। वहाँ से राज सिंहासन से उठ करके और उनको नतमस्तक किया और वह झुक करके प्रणाम किया उस विद्वान का, और आदर स्वागत करते हुए उनके साथ नीचे ही बैठ करके बातचीत करने लगे। और आपको दस हजार स्वर्ण मुद्राएं और तीस हजार चांदी की मुद्राएं उनको भेंट किए। अब Xuanzang विद्वान थे, उन्होंने कहा राजा को कि राजन, हम इतना धन लेकर के क्या करेंगे, आप आ, मैं सम्मान को सम्मान ग्रहण करते हुए आपके राजकोष में फिर से मैं आपको जमा करवा रहा हूँ, क्योंकि यह आप शिक्षा के क्षेत्रों में उत्थान के लिए इसका उपयोग कीजिएगा। विद्वानों को संरक्षण और संवर्धन करने में आप उसका उपयोग कीजिएगा, लेकिन इतने धन लेकर के हम क्या करेंगे। सो आप इसको अनुचित नहीं समझते हुए सादर आप इसको अपने खजाना में रखवा दीजिए। तो आप ये समझ सकते हैं उस समय के हमारे आ, राजा कैसे थे और उस समय का विद्वान कैसे थे, आप इसे समझ सकते हैं। तो मैं आपको बतला सकता हूँ कि Xuanzang जो एक पुस्तक लिखे थे वह सी यू की था, जो आपको Buddhist record of the western world के रूप में यह जाना जाता है। और हुई ली जो थे Xuanzang पर पुस्तक लिखे Xuanzang, क्योंकि उनका नाम है Xuanzang करके भी नाम जाना जाता है। और वह जो हैं सो आपको बता देते हैं कि बिहार की सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक, सांस्कृतिक पर बहुत अच्छा उन्होंने सूक्ष्म रूप से वर्णन किया है, जो हम सब के लिए गौरवान्वित पृष्ठभूमि की जानकारी का एक आधार स्तंभ प्रस्तुत वह करते हैं। आइए मैं आगे बता रहा हूँ, उनकी भारत यात्रा क्लासिक चीनी पाठ पश्चिम क्षेत्रों पर ग्रेट तांग रिकॉर्ड में विस्तार से दर्ज की गई है। आप समझ सकते हैं वहाँ का जो ग्रेट तांग रिकॉर्ड है उसमें उनकी सारी बातों को रखा गया है। यह एक हम सब के लिए बहुत गौरवान्वित क्षण है। मैं आगे आपको बतला रहा हूँ कि उसके बाद I-Tsing आए। I-Tsing सातवीं शताब्दी में सातवीं शताब्दी का दूसरा चीनी यात्री थी। एक्चुअली Xuanzang भी सातवीं शताब्दी में ही आए थे, यह दूसरे यात्री हैं। छः सौ तिहत्तर ईस्वी में भारत आगमन है, छः सौ बिरानवे ईस्वी तक यहाँ रहे और प्रमुख बौद्ध भिक्षुओं की आत्मकथाएं पुस्तक की लिखे हैं। शिक्षा ग्रहण इन्होंने किया है नालंदा महाविहार में, जहाँ पाँच हजार भिक्षुक रहते थे, और जबकि उन्होंने उस समय विक्रमशिला महाविहार, जिसको आजकल हम लोग विश्वविद्यालय कहते हैं, उस समय महाविहार कहा जाता था, उसकी भी चर्चा करते हैं। तो मैं आपको बतला रहा हूँ I-Tsing I-Tsing के बारे में आपको बतला रहा हूँ, तो आप लोगों को मैं आगे और भी बतलाऊँ।
अब मैं शुरू करने जा रहा हूँ Hecko. Hecko जो आपको दक्षिण कोरिया के बौद्ध भिक्षुक थे और उनका जो पीरियड रहा है 704 से लेकर के 80 ईस्वी, और उन्होंने एक पुस्तक लिखा था, वह पुस्तक था pilgrimage to five kingdoms of India. और यह जो है एक बहुत बड़ा स्रोत है हम सबके इतिहास का। कोरियावासी इनको प्रथम विश्वव्यापी कोरियावासी के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि इन्होंने बहुत आपको अध्ययन करके और खोज कर करके आपको भारत और अन्य देशों के बारे में उन्होंने लिखा था, इसलिए उनको कोरियावासी ने प्रथम विश्वव्यापी कोरियावासी मानते हैं। कोरिया देशों का यह गर्व है कि ऐसे Hecko जैसे विद्वान और आपको यात्री को पैदा किया। मैं आपको बतला रहा हूँ। और सबसे बड़ी बात है कि बिहार की धरती को उन्होंने बड़ा ही प्रशंस प्रशंस प्रशंसित ढंग से, गौरवान्वित ढंग से वर्णन किया है, और वह ऐसा ढंग से वर्णन किया है जो सूक्ष्म रूप ही नहीं समीचीन रूप से वर्णन किया है। बिहार के इतिहास, बिहार के समकालीन इतिहास, बिहार के सांस्कृतिक इतिहास के विषय वस्तु को बहुत बेहतरीन ढंग से प्रस्तुत किया है। अब आ, आगे आते हैं Dharmaswamy. यह तिब्बत के बौद्ध भिक्षु थे जो नालंदा में पढ़ते थे और पठन पाठन समाप्ति के बाद वह आपको लौट रहे थे। तो उस समय आपको मिथिला के बहुत ही आपको बहुत अच्छे राजवंश के दरबार में वह पहुंचते हैं और वह राजवंश था कर्नाट वंश था, और उस समय कर्नाट वंश की राजधानी थी सिमौनगढ़, सिमरौनगढ़ भी कहा जाता है। अब वह पड़ता है नेपाल में। उस घने जंगल से होते हुए वह सिमरौनगढ़ पहुंचते हैं और वहाँ की सारी चीज़ों को वह प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने कई ऐसी सामग्री प्रस्तुत करते हैं जो हम लोग अभिवंचित रह जाते अगर वह नहीं प्रस्तुत करते तो, विशेष करके हमारे मिथिला का इतिहास, नेपाल का इतिहास। तो आइए मैं आगे बढ़ता हूँ मुँह तकिया के बारे में। तकिया जो थे आपको अकबर के शासन काल में वह जौनपुर से बंगाल की यात्रा की, जिसमें वह बिहार से होते हुए गए थे, तो बिहार के बारे में बहुत ही सूक्ष्म रूप से उन्होंने आपको वर्णन किया है। लेकिन उनकी जो लेखन सामग्री थी, जो पुस्तक थी, वह सुरक्षित नहीं रह पाई, अन, अब उपलब्ध नहीं है। लेकिन उसका कुछ उर्दू में अनुवादित अंश आज भी हम लोगों को प्रेरित करता है, विशेष करके हमारे दरभंगा और मिथिला के क्षेत्रों के विषय में बहुत ही अच्छी सामग्री प्रस्तुत करता है। इसके बाद मैं आ रहा हूँ Ralph Phich पर। Ralph Phich अंग्रेज यात्री थे और 1550 से 1611 का पीरियड है। आपको 1585 से 87 के बीच में वह मुगल साम्राज्य की यात्रा किए। आगरा से बंगाल जाने के क्रम में वह पटना पाटलिपुत्र में रहे और यहाँ पर उन्होंने एक बहुत ही अच्छी बातें देखे जो हम सब के लिए एक बहुत बड़ी निधि के रूप में है। वह है कि लोगों को उन्होंने देखा ज़मीन खोदकर सोने की खोज करना। इसका मतलब है कि यहाँ तो सोना का खान था नहीं, यह तो सभी को पता है। तो आखिर लोग सोने की खोज करके सोना कैसे निकालते थे? तो आपको पता है कि यह आपको उस समय के जो विश्व था, उस विश्व का एक बहुत बड़ा देश को, देश का वह आपकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। आप समझ सकते हैं कि आपको प्राचीन जो वंश थे, मगध का जो राजवंश था, हर्यक वंश थे, ठीक है ना, जितने भी थे आपको मौर्य वंश थे। मौर्य वंश के बाद भी आपको स्वर्णकाल कहलाने वाला गुप्त वंश, सभी पाटलिपुत्रा से निर्देशित और होते रहे हैं। और समझिए जिनका सीमा टकराता हो आपको सिकंदर के यूनान की सीमा से टकराता हो, वैसा शासनकाल पूरा भारत का मतलब था बिहार और बिहार का मतलब था पाटलिपुत्र। तो यहाँ के राजा महाराजे जो स्वर्ण आभूषण और स्वर्ण जो सिक्के थे, उस समय स्वर्ण सिक्का चलता था। कुषाण काल में तो स्वर्ण का भंडार था, सिक्के सोने के ही चले। तो उससे पहले भी स्वर्ण मुद्राएं और स्वर्ण सिक्काएं, स्वर्ण आभूषण, स्वर्ण मूर्तियाँ यहाँ के ज़मीनों में लोग गाड़ करके राजा लोग रखे हुए थे, उसी को निकालने में लोग लगे हुए थे। यह बात कहीं न कहीं इस बात को इंगित करता है कि यह स्वर्ण भूमि रही होगी, स्वर्ण की स्थल रही होगी। इसीलिए Ralph Phich, जबकि बहुत सारे इतिहासकार इस पर प्रश्न करते हैं कि यहाँ पर तो स्वर्ण का भंडार नहीं था। अरे स्वर्ण का भंडार स्वर्ण खान में ही नहीं रहता है, यह तो स्वच्छ और 24 कैरेट वाला सुंदर हीरा मोती यहाँ की धरती में समाविष्ट था। और उस समय नहीं बैंक थे और नहीं कोई ऐसी जगह था जहाँ रखता, लोग ज़मींदोज कर दिए थे, ज़मीन के अंदर रखे हुए थे, उसी के निकालने में लोग लगे हुए थे। और एक शासन क्या, पूरे शासन काल जो पूरा विश्व निर्देशित होता हो वह भारत पाटलिपुत्र से निर्देशित होता था, क्योंकि यह राजधानी थी। वहाँ स्वर्ण पूरे जमीन में जमींदोज थे और उसका वह खोद खोद के निकालने का काम किया गया था यहाँ के लोगों के द्वारा। Ralph Phich देख करके एकदम विस्मित हो गया, आश्चर्यचकित हो गया। लगता है कि कौन बहुत बड़ी, उन्होंने यह घटना को बहुत ही स्वर्ण अक्षरों में, स्वर्ण की चीज़ों को स्वर्ण अक्षरों में यह वर्णन किया है, जबकि कई इस पर आपको कटाक्षेप भी प्रस्तुत करते हैं इतिहासकार कि स्वर्ण यहाँ तो खान थी नहीं तो क्यों लोग जमीन को खोद रहे थे। चलिए मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इन्होंने यहाँ के वस्त्र, हफ, हफीम, चीनी उद्योग की चर्चा किया है, लेकिन Ralph Phich जब लाहौर से लाहौर के तरफ से लौट रहे थे तो उनको आपको डकैतों ने और बदमाशों ने उनकी सामान को भी छीन लिया और उनको मर्डर भी कर दिया। तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ। अब तो Abdul Lateef पर जो ईरानी यात्री थे 1600 में आपको बिहार आए हुए थे। गंगा के नदी के मार्ग से आगरा से राजमहल तक की यात्रा के दरमियान चौसा, सासाराम, मुंगेर, राजमहल का सविस्तार वर्णन किया। और इस वृत्तांत का तो आपको मालूम है कि उपलब्ध नहीं है, परंतु कुछ अंश अंग्रेजी में उपलब्ध है जो प्रकाशित हो चुका है। और हम हमारे इतिहास, बिहार के इतिहास पर वह जो प्रकाशित अंश है वह बहुत बड़ा प्रकाश, मानो सूर्य की प्रकाश की तरह वह प्रकाशित और भाषमानित करता है। यह Abdul Lateef के अंश हैं। मैं Mohammed Sadique जो ईरानी यात्री थे, ये भी ईरानी यात्री थे, पिता के साथ पटना आए हुए थे, चार वर्ष तक रहे। इनके पिता को 1619 से 20 ईस्वी में पटना का दीवान ए खालिसा नियुक्त किया गया था, आप इससे समझ सकते हैं। और इन्होंने पटना की सुंदरता और गौरव और यहाँ के विद्वता और विद्वानों की धरती की बहुत चर्चा किया है। इनकी पुस्तक जो बहुत मशहूर है, सुबह ए सादिक यात्रा वृत्तांत, बहुत ही प्रसिद्ध है। यह परीक्षाओं में आपको निश्चित ही पूछेगा, इसको ध्यान में आप रखेंगे। यह बहुत परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आने वाले परीक्षाओं में भी पूछे जा सकते हैं, इसको ध्यान रखेंगे। सुबह ए सादिक। नेक्स्ट है Peter Mundy. यह Peter Mundy जो थे अंग्रेज़ व्यापारी अधिकारी थे जो शाहजहां के समय आए थे। 1628 से 34 तक यहाँ रहे। 1632 में पटना में रहे और इन्होंने एक बहुत बड़ी चीज़ों का, कश्तियों का, मयूर पंखी कश्तियों का वर्णन किया है। यह कश्ती, कश्ती मीन्स क्या होता है, नाव होता है, और मयूर पंखी नाव का इन्होंने कश्ती का आपका चर्चा किया है। वह कितना रोमांचक होगा जो मयूर की पंख की तरह जल में वह विचरण करता हो, वेगमान हो हवा के साथ, और लोग उसमें बैठे हों, जलशयन का अनुभव करते हों। कितना सुंदर आपको यह रोमांचित करने वाला वर्णन वह करते हैं। इन्होंने इन्होंने एक बहुत बड़ी बात कह दिया कि अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का यह केंद्र था, जहां से बड़ी संख्या में मंगोल, ईरानी, आर्मीनियाई व्यापारी रहते थे और व्यापार का बहुत ही विशाल केंद्र था अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का। और आज वह पाटलिपुत्रा आपको वैसी स्थिति नहीं बनती है। सब राज्य और सब राज्य की राजधानी खुशहाल और इंडस्ट्रियलाइजेशन खूब हो रहे हैं, लेकिन आज यहाँ पर कोई इंडस्ट्री नहीं है। जबकि प्राचीन काल से लेकर मध्यकाल तक यह शिखर स्थान प्रस्तुत करता था, विश्व का शिखर स्थान। आज वैसा स्थिति नहीं है। कितना रोमांचकारी और कितना आपको गौरवान्वित करने वाला यह क्षण रहा होगा जिन्होंने Peter Mundy, जो आपको बतला रहे हैं, अंग्रेज़ थे और अंग्रेज़ लेखक और व्यापारी थे खुद। इन्होंने जो खुद व्यापारी हो वह व्यापार की हर एक सूक्ष्म चीज़ों को समझता हो, वह वर्णन करेगा तो सही और सही आंकलन करेगा और वह आंकलन प्रस्तुत किए हैं। मैं आपको बतला रहा हूँ, Manrick जो हॉलैंड यात्री थे, 1612 ईस्वी में पटना में आगमन होता, उन्होंने ही पटना के व्यापार के बारे में बहुत भूरी भूरी प्रशंसा किया है। यह प्रमुख केंद्र था, लाखों रुपया का सराफा व्यापार यहाँ होता था, उत्तम कोटि के सूती वस्त्र यहाँ उत्पादित होते थे, यहाँ से ईरान और मध्य एशिया में निर्यात होता था। आपको मैं केवल और केवल आपको Mohammed Sadique ही नहीं, Peter Mundy और Manrick जो हॉलैंड यात्री थे, इन्होंने भी काफ़ी चीज़ों पर मुहर लगाया है। वह मुहर है यहाँ की समृद्धि और यहाँ के आपको व्यापारिक स्थल की जो सर्वप्रमुखता था, जो पूरे विश्व को आपको सामान यहाँ से निर्यात होते थे, एक्सपोर्ट सेंटर थे। यह कितने गौरवान्वित क्षण है। आइए मैं Manoochi के बारे में बतला देते, जिनको मनुकी भी कहा जाता था, और यह जो है इटालियन यात्री थे। शाहजहाँ के समय में भारत आगमन हुआ। सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में पटना आकर के पटना के विषय में इन्होंने बहुत कुछ चर्चा किया है। उसके बाद Tavernier आए जो फ्रांसीसी यात्री थे, और यह जो 1665 से 1666 ईस्वी में लगभग पटना में आगमन होता है। उसने पटना में डच हॉलैंड जो वासी थे, हॉलैंड व्यापारी थे, के द्वारा सोने का व्यापार का उल्लेख किया है। यहाँ उनकी भेंट आर्मीनियाई व्यापारियों से होती है। भूटान, आसाम से लेकर के आपको त्रिपुरा जैसे दुर्गम क्षेत्रों में भी व्यापार होता था। और यह जो है आपको Tavernier थे जो 1605 से आपको नवासी ईस्वी तक यह इनका जन्म और मृत्यु काल है। यह रत्न हीरा के व्यापारी थे, शाहजहाँ के दरबार में भी गए थे और छः बार भारत आए थे। यह हीरे का व्यापारी जो वह नहीं समझता है कि यहाँ क्या व्यापार हो रहा है। तो आप देख रहे हैं जितने भी हम आपको यात्री के बारे में बतला रहे हैं, चाहे वह हॉलैंड वासी हो, फ्रांसीसी हो, चाहे वह पश्चिम एशिया के हों, चाहे ईरानी हो, सभी लोगों ने यहाँ के व्यापार की भूरी भूरी प्रशंसा किया है और यहाँ की व्यापार की दिव्यता और भव्यता, निर्यात की पूरी सविस्तार चर्चा किया है। वह पाटलिपुत्रा उस समय कितना अच्छा रहा होगा।
मैं आपको बतला रहा हूं कि यह ब्लू डायमंड हीरा की खोज किया और खोज कर करके वहाँ फ्रांस के लुइस चौदहवां को बेच दिए और यहाँ के भारत के हीरे के खानों के बारे में सविस्तार बतलाया है, क्योंकि वह खुद हीरा के व्यापारी थे। ब्लू डायमंड हीरा उन्हीं के प्रयास से पूरे विश्व जाना और लुइस चौदहवां को जो उस उनका शासनकाल था आपको फ्रांस में उनको वह समर्पित किया, बेच दिया। John Marshall जो अंग्रेजी यात्री पेशे से चिकित्सक थे, भीषण अकाल पड़ा था पूरे देश में 1670-71 में। उस समय पटना में आए। उस पटना और पटना के आसपास के क्षेत्रों में डेढ़ लाख लोगों की मृत्यु बताए। आप इससे समझ सकते हैं कि कितनी भयंकर त्रासदी आया था। उस त्रासदी से पाटलिपुत्रों को झेलना पड़ा, जिसके चलते आज भी उसे हम लोग निजात नहीं पा पा पाए हैं। आ, मैं आपको बतला रहा हूँ कि आ, उसके बाद मैं बतला रहा हूँ मुँह बह बहानी के बारे में बतला रहा हूँ। यह उन्नीसवीं शताब्दी में बिहार में कई आ, बार आगमन किए आ, और सबसे बड़ी बात है कि इन्होंने पटना को जमीतुल हिंद कहा। यह ऐसे व्यक्ति जो आप समझ रहे हैं कि यह आपको ईरानी धर्माचार्य थे, पटना में आ, में आए और यह कहते हैं कि यह कितनी बड़ी सम्मान पटनी पटना को देते हैं कि जमीतुल हिंद मीन्स भारत का स्वर्ग है, भारत का स्वर्ग है। आज सरकार को चाहिए कि पाटलिपुत्र में प्रवेश, पटना में प्रवेश करने वाले स्थान में अब बड़ा बोर्ड लगा दे पत्थरों का और वहाँ लिख दे जमीतुल हिंद, भारत का यह स्वर्ग है। यह कितनी बड़ी गौरवान्वित करने वाला क्षण है। और यह जो है बहबहानी साहब ने इसको चर्चा किया है और उन्होंने यात्रा वृत्तांत में मीरुतुल अहवाल लिखा था और उसमें पटना का नाम अजीमाबाद राजकुमार अजीम द्वारा रखा गया था, इसकी भी चर्चा किए। वह भारत का जो स्वर्ग जमीतुल हिंद जो उन्होंने चर्चा किया, इतने यहाँ से आकर्षित हो गए कि आपको मैं बतला देता हूँ कि यहीं के वह रह गए, वह नहीं लौट पाए। वह कहे कि हम यहीं पर रह जाएंगे और यहीं की धरती हमारे लिए पवित्र धरती है, पाक धरती है, इसलिए वह यहीं के रह करके अब आपको यहीं पर रह गए वह। मैं आपको बतला रहा हूँ बिशप हीबर 1824 ईस्वी में गंगा के नदी मार्ग से पूर्वी भारत को यात्रा करते हुए राजमहल, भागलपुर, पटना, दानापुर सभी में यह कुछ कुछ दिन रुक करके यहाँ की सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक चीज़ों का वर्णन किया है। इसके बाद मैं आपको यह अंग्रेज़ पादरी थे बिशप हीबर। मैं इसके बाद फ्रैंकोइस जिसको फ्रांसवा बर्नियर कहते हैं, बर्नियर से ज़्यादा यह जाने जाते हैं। सोलह सौ छप्पन ईस्वी में भारत आगमन किए, बारह साल रहे और दारा शिकोह के चिकित्सक जो और औरंगजेब के भी चिकित्सक सलाहकार के रूप में रहे। इन्होंने पुस्तक लिखी ट्रैवल्स इन मुगल एम्पायर। अपनी पुस्तक के जरिए यहाँ की धरती को इतना वह स्नेह करने लगे कि वह अपने अपनी पुस्तक के जरिए भारत को फ्रांस ले जाना चाहते थे। यह कितनी बड़ी क्षण है और कितना बड़ा यह आश्चर्य की बात है कि कोई ट्रैवलर और वह आते हैं और वह चाहते हैं कि यहाँ की सामाजिक, यहाँ की सांस्कृतिक चीज़ों को अपनी पुस्तकों में इस तरह समेटें कि हमारा फ्रांस, हमारा देश उसको वर्ण करे। यह काम कितना गौरवान्वित करने वाला क्षण है और यह अपनी पुस्तकों के ज़रिए वह चाहते थे कि भारत को फ्रांस ले जाएं, जैसे रावण चाहता था कि शिव जी को उठा करके हम ले जाएं, अपने घर ले जाएं, ठीक है। तो उसी तरह से लगता था कि पूरे हृदय को हृदय को भारत के हृदय को अपने हृदय में रखते हुए और फ्रांस ले जाए। यह कितना बड़ा क्षण है, कितना रोमांचकारी और आपको यह क्षण है, आप समझ सकते हैं। आइए मैं आपको बतला रहा हूँ कि यह जो आपको बतला रहे हैं, यह फ्रांसीसी डॉक्टर थे, दार्शनिक थे, इतिहासकार थे फ्रैंकोइस बर्नियर। मैं नेक्स्ट आपको Joseph Tiefentheler के बारे में बतला रहे हैं, या ईसाई मिशनी मिशनरी के रूप में भारत आए और यह जो है सो भारत में भ्रमण करके भारत के विभिन्न पहलुओं पर सूक्ष्म रूप से वर्णन किया है। इसके बाद वावरी आए, अन्य कई इतिहासकार, ट्रैवलर, यात्री आए जो बिहार की गरिमा को गौरवान्वित करते हुए अपने पुस्तकों में बहुत ही अच्छे स्थान देते हुए चर्चा किया है, जिसका पूरा विश्व नतमस्तक करता है। हम सब भी आज नतमस्तक करते हैं। जय हिंद, जय भारत।